सब्सक्राइब कीजिए टेक्नार रिव्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेक्निकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए कैसे आप लोग टेक्नार रिव्यू में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम करेंगे बैटरी द्रेन टेस्ट इन चार फोन के ऊपर तो आज ही आपर हमारे पास है सब्सक्राइब करेंगे तो पूरे बैटरी टेस्ट के टाइम हम साइड में सब्सक्राइब करेंगे जिसे आपको हर एक फोन के एक स्क्रीन उन टाइम पता चल जाएगा हर एक फोन को हम स्वीच ऑन कर लेते हैं और जैसे आप देख सकते हैं कि हर एक फोन को हमने फुल तक चर्च कर लिया है तो यह को सब्सक्राइब करेंगे वाइफाइ ब्लो टूथ लोकेशन और फ्लैश लाइट को अन करके और जैसे आप लोगों ने पिछली बार कि बैटर लेवल को 50% कर देते हैं और जैसे आप देख सकते हैं कि रिल्मी 3 Pro की 50% brightness दूसरे फोन से काफी ज्यादा ब्राइट है पर फिर भी हम brightness को हर एक में equal रखेंगे तो start करेंगे Instagram से और Instagram को हर एक फोन में चला लेंगे और चले जाएंगे एक पर यहां पर कंटिनुसली स्क्रॉल करते रहेंगे 10 मिनिस तक और 10 मिनिस इंस्टाग्राम यूज करने के बाद बाटरी द्रेंट बहुत है तो बैटरी को भी बिना चेक किये चले जाएंगे Facebook में और फोन में चलते एक Facebook group में जहां हम इस तक इस ग्रूप पेज को स्क्रॉल करते रहेंगे हम एक सब्सक्राइब करते हैं और करना को सब्सक्राइब हमуш mogra जो जाने के बार फीर से चलया लेंगे है ते दो बरूंद बैक टुबेक द्फॉट सबस्द हो जाने के बादे नाओ हम खंट हम देख कररेतेments की बैटरि लेवल Note 7 Pro Realme 3 Pro में है 91%, Note 7S में है 89% बैटरी और Galaxy M40 में है 85% की बैटरी लेवल चलते है Asphalt 9 में और Asphalt की ग्राफिक सेटिन में हमने हर एक फोन में हाइस ग्राफिक्स में सेट कर दिया है और दूसरे बैटरी ट्रेंटेस की तरह यहां भी हम Asphalt को हर एक फोन में touch screen को continuously use करके खेलते रहेंगे तो यह 30 minutes तक Asphalt 9 को हर एक फोन में खेलने के बाद नाव चलते हैं होम स्क्रीन में और बैटरी लेवल को चेक कर लेते हैं तो जैसे आप देख सकते हैं के 30 minutes तक Asphalt 9 खेलने के बाद Note 7 Pro और Realme 3 Pro में है 81%, Note 7s में बैटरी लेवल है 82% जहां Am 40 में है 76% और राइट नाव चले जाते हैं Clash of Clans में और हर एक बार की तरह Clash of Clans में हम टूस बना के अटैक करते रहेंगे continuously for 30 minutes और 30 minutes तक Continuous the Clash of Clans खेलने के बाद नाव चलते हैं Home Screen में और Note 7 Pro में है 76%, Realme में है 73%, Note 7s में 75% जहां Galaxy M40 चल रहा है और 68% बैटरी टेस्कों करते हैं YouTube में जाके और YouTube में हमारे चैनल में से किसी भी एक वीडियो को चला लेते हैं एक वीडियो कतम हो जाने के बाद कोई दूसरे एक वीडियो चला लेंगे और 30 minutes तक हम YouTube में वीडियो देखते रहेंगे और 30 minutes तक वीडियो देखने के बाद नाव बैटरी लेवल Note 7 Pro की है 70%, Realme 3 Pro में है 63%, Note 7s में 68% और Galaxy M40 में बचा है 61% की बैटरी YouTube से नाव चला जाएं के हमारे सबसे ज्यादा बैटरी रेंगें पर जो है PUBG, तो यह PUBG में हमने हर एक फोन के लिए ग्राफिक सेटिंग सेट किया HD और High FPS में क्यूंके यहां बे हर एक फोन में आप मैक्सिम सेट कर सकते HD और High सेटिंग में तो टेस को एक्वाल रखने के लिए हमने वही सेटिंग को हर एक फोन में अपलाई कर दिया है हर एक फोन में हमने चला लिया है squad match और हर एक बार की तरह हम हर एक फोन में सब्सक्राइब को यूज करके PUBG को एक घंड़ा तक खेलते रहेंगे और राइट एक घंड़ा तक PUBG खेलने के बाद नाव चल जाते होम स्क्रीन में और नाव बैटरी लेवल को चेक कर लेते है Redmi Note 7 Pro में बचाए 50%, Realme 3 Pro में है 43% बैटरी Note 7 S में 47% जहां M40 में है 35% की बैटरी PUBG के बाद चल जाते है कैमरा एप में और हर एक फोन में चला लेंगे वीडियो रेकॉर्डिंग यहाँ पर Note 7 S को छोड़के बाकी सारे फोन में 4K वीडियो रेकॉर्डिंग सपोर्ड़ेड है पर इसको एकुल रखने के लिए हमने सारे फोन में सेट कर लिया है 1080p रेकॉर्डिंग के ताइम हम हर एक फोन में टैप फोकस कर रहे हैं जो हम नॉर्मल वीडियो रेकॉर्डिंग के टाइम करते हैं दोस्तो रेकॉर्डिंग के एकदम एंड में हमें रियल्मी 3 Pro में मिला ओवरीटिंग का वानिंग मेसेज जिसके वजह से रियल्मी में ज्यादा बैटरी रेकॉर्डिंग करने के बाद चले जाते होम स्क्रीन में आप देख सकते हैं के वीडियो रेकॉर्डिंग करने से अराउंड 6-7% का बैटरी डेन हुआ ह एक फोन तो नाव बैटरी को में छेक किये चले जाएंगे रेमिन एडवेंचुर्स में पर उसे चलाने से पहले जैसे आप देख सकते के वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए हर एक फोन का फ्लेश लाइट आफ हो गया है, तो ना पहले हर एक फोन की फ्लेश लाइट को आउन कर लेते हैं. अल राइट, तो चलते हैं रेमेन अडवेंचर्स में, रेमेन अडवेंचर्स पुबजी जैसा ज्यादा हेवी गेम जैसा कुछ नहीं है, पर इस गेम को हम इस टेस्ट में यूज करते हैं, क्योंके हर कोई सिर्फ एवी गेम नहीं खेलते हैं, बुख बहुत लोग ऐसे होते ह है तो इसलिए हम चेक कर रहे हैं कि लाइट वेट गेम्स खेलने के टाइम कैसा बैटरी ड्रेन होता है और यह मोर दें 15 में तक रेम एड़ेंश खेलने के बाद हर एक में अगें 5-6 परसंट का बैटरी ड्रेन हुआ है तो यहां से डायट ली चले जाएंगे मेजर मेहम 2 में यह गेम लाइट वेट होने के बाद भी इसे खेलने के टाइम आपको कुछ ज्यादा ही टैप करना पड़ता है जिससे अगें थोड़ा बहुत बैटरी ड्रेन होता है तो 250 में इस तक मेजर में हर एक फोन में हम खेल रहे थे पर कुछ दिर बाद जाके इस बार नोट 7S में हमें वही सेम ओवर हीटिंग वाला वार्निंग मेसेज मिला है तो एक्शली फोन ओवर हीटिंग होने के वज़े से मोबाल डेटा GPS कैमरा और फ्लैशलाइट डिसे बिल्ट हो गया है और जैसे हमने का ओवर एटिंग के वज़ए से यहां बैटरी द्रेंट भी ज्यादा है पर फोन थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद हम फ्लैशलाइट को एक बड़ फिर से अन कर लेंगे तो अगर इंफिटिमीस तक मेजर मेहम खेलने के बाद ना होम स्क्रीन में जाके अभी बैटरी लेवल को चेक कर लेते हैं ओके तो नोट सेवन प्रो में है 34 परसेंट रिल चला लेंगे बेंचमार्किंग टेस्ट बेंचमार्क स्कोर आजाने के बाद यहां से चले जाएंगे और अगें इंटेंसली आइसवल 9 को खेल रहेंगे फॉर 30 मिनिट्स जैसे आप देख सकते हैं के M40 में 10 परसेंट बैटरी के नीचे आजाने के बाद एसफेल जैसे हेव और नोट 7S चल रहा है और 10% और जैसे हमने कहा अभी हम इंटेंस प्रेशर देटें बैटरी में तो हर एक फोन में एक घंटा तक चला लेंगे PUBG और देखते हैं के इन में से एक भी फोन एक घंटा PUBG को चला लेता है कि नहीं तो एक चीज़ जो मैंने नोटिस किया नोट 7S में इसमें ज्यादा टाइम के लिए हेफी अप्लिकेशन से या फिर गेम्स को खेलने से फोन में आपको ओवरेटिंग का प्रॉबलम काफी ज्यादा नजर में आएगा और फोन में बैटरी लेस दन 10% आजाने के बाद नेट नेटवर्क का प्रॉबलम दिखाई दिया और फोन इतना ज्यादा लाक कर रहा था ओवरेटिंग के लिए के फोन में कुछी टाइम बाद पूरा बैटरी ड्रेन आउट होके फोन स्विच अफ हो गया दोस्तों पबजी चलनाने के ठीक 21 मिनिट बाद जाके नोट 7S हो गया इसे भी कर देते हैं फेस डाउन एंवेस कंटिव करें के हमारा टेस्ट्रेट भी नोट 7 प्रो में पर इसमें भी बैटरी ऑल्मस्ट खतम हो चुका है और रिलमी 3 प्रो बंध होने के ठीक 28 मिनिट बाद जाके फाइली नोट 7 प्रो भी हो गया शुट डाउन और हम इसे भी कर देते हैं फेस्ट थैंप हम हमारे से भ्वाच को बंध करके यहां से हटा देते हैं और ना देख लेतें इन सारे फोंगी एक्जाइड ऑन टाइम तो जैसे हमने एक्सपेट किया था यहां पर सबसे कम बैटरी होने के वज़े से सबसे पहले बंध हो गया हमरा ग्या स्क् 15-minute का screen on time but last time की बैटरी द्रेंट से compare करें तो इस बार हमें दो तीन बार overrating का message मिला है जिसके वजह से इस बार लास टाइम से comparatively थोड़ा कम screen on time हमें मिला है next हमारे आज की battery drain test का runner-up है realme 3 pro सबसे जयादा battery capacity होने के बाद भी इस बार हमने realme 3 Pro तो में भी ओवरेटिंग का इशूस देखा है जिसके वज़ए से इसमें लास्टाइम से काफी कम स्क्रीन आंटाइम हमें मिला है तो फाइनली आज की बैटरी द्रेंटर्ट का विइनर है बैटरी द्रेंट हो चुका है और जैसे हमने दीखा कि Galaxy M40 में 3500 इमिज बैटरी होने की वज़े से मतलब इन 4 फोन में सबसे कम बैटरी कैपसिटी होने की वज़े से Galaxy M40 सबसे पहले बंद हो गया पर अगर बात करें बैटरी बैकप की तो हर एक फोन का बैटरी बैकप हमें बढ़िया मिला है पर इस बार हमें Note 7 Pro, Note 7S और Realme 3 Pro में ओवर हीटिंग का मेसेज मिला है जिसके वज़े से लास्ट तैम की बैटरी बैकप से हमें इस बार काफी कम स्क्रीन उन टाइम मिला है इन फोन्स में दोस्तो यही था हमारा बैटरी द्रेन टेस्ट इन 4 फोन्स के ऊपर पर आप हमें नीचे कमेंट से बताएं कि आपको बैकरी बैकप के हिसाब से इन 4 फोन्स में सबसे बढ़िया कौन से लगा है और यही ताच के वीडियो को बसान रहे तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसे के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में